एक छोटी कहानी, एक बार की बात है, एक जंगल में एक छोटी चिलिया रहती थी, वह हमेशा आकास में उच्चे उड़ने का सपना देखती थी, दूसरे पच्चिया सानी से उड़ते थी, लेकिन वह जमिन से थोड़ा उपर ही उड़ पाती थी, एक दिन उसने एक बैठा था, चिलिया ने उससे पूछा, कैसे मैं भी उतना उचा उड़ सकती हूँ, जितना आप उड़ते हैं, उल्लू ने कहा, अपने देखना अच्छा है, लेकिन वह पूरा करने के लिए कड़ी मिहनत भी करनी होगी, तुम्हें हर रोज अभ्यास करना होगा, और अपन मां स्पेसियों को मजबूत बनाना होगा, चिलिया ने उल्लू की बात माने और हर रोज अभ्यास करने लगे, धीरे धीरे वह उची और उची उड़ने लगे, एक दिन वह आखिरकार उतना उची उड़ने में सफल हो गई, जितना वह हमेशा से उड़ना चाहती है, इस कहा कहानी हमें सिखाती है कि लच्छ तक पहुचने के लिए कड़ी मेहनत और लगन आवस्यक है, हर रोज अभ्यास करते रहे, तो हम भी अपने किसी भी सपने को पूरा कर सकते हैं, आपको ये कहानी कैसी लेगे, हमें आप अपने कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, ऐसी और कह हमें सुनने के लिए में सस्क्राइब और कमेंट करें